पर जाए हैं मातारानी का भोग बनाने जिसके लिए मैंने आटा गुथ लिया है तो पूरिया में तर ले जा रही हूं जो आप देख सकते हैं इधर मैंने लोई कर लिया इसे आप रिफाइन लगा करके इस तरह से रिफाइन लगा ले और इसे छोटी-छोटी पूरिया बेल इस तरह से आप देख सकते हैं चकले पर डालिए इसे दबा करके आप बेल लें अच्छी से इस तरह से नवरात्री मातारानी को फोग लाना चाहिए आज मैं पूरी खीर चने काले चने का रेश्पी आप लोगों को मैं पहले ही और डेटी दे चुकी हूं रवा के हलवे का यहां कि आप लोगों को रेश्पी मैं दे लेकि यूँ इस तरह से आप भी बना ले तो चलिए मैं रवा कि आप देख सकते हैं यहां तेल गरम होचुका है आप चाहें तो इसे थोड़ा सा अटार डाल करके चेक भी कर सकते हैं इस तरह से आप सकते हैं यह जो अच्छे से निकलने लेगे इसका मुझण है कि तेल मेरा तोसे से आप तारी पुलियों से बेल लेंगे आप चाहें तो एक बार में बड़ी सी लोई लेखा के अच्छे से बेल दीजिए और छोटे गलास की सहाता से भी आप गोल गोल फिलिया बना सकते हैं इसे हलका हलका गोल्डेन बने तक आप इसे एक को साइड कीजिए फिल दूसरे को भी इसी तरह से डावते जाईए और अनाते जाईए यहाद यहाँ रखिये कि तेज फ्लेम होनी चाहिए इसे की अच्छे से खुले तो चलिए मैं यह सब को शान लेते हूं इसी तरह से लीज करने को खुश करें थैंकियो धन्यवाद हैपी नवरात्रा है